अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आगे क्या होने वाला है वेब सीरीज में, आज देखिए कि कैसे वर्ष 2024 का अंत पूरे संसार को एक बहुत बड़ी भयानक आपदाओं का दंश देकर जाने वाला है। जी हां, इस तरह की भविष्यवाणी करने वाले व्यक्ति का तो यहां तक दावा है कि एक ऐसी घटना होने वाली है जिससे सूर्य पूरे सात दिन के लिए गायब हो जाएगा। उसका तो यह भी कहना है कि आने वाले समय में गगनचुंबी इमारत जितनी बड़ी 60 फीट की तितली समेत कई ऐसे जानवर दिखाई देने वाले हैं जो आपने अब तक नहीं देखे होंगे। ऐसे जानवर दुनिया पहली बार देखने जा रही है। तो आइए अब आपका परिचय उस भविष्यवेत्ता से कराते हैं जिसने ऐसी हैरत अंगेज भविष्यवाणियां करके सारे संसार में एक बड़ी हलचल मचा दी है। तो ये भविष्यवाणी की गई है इनो अलारिक नाम के एक ऐसे व्यक्ति के द्वारा जिसका दावा है कि उसने समय की यात्रा की है और वह स्वयं 2671 के समय में जाकर सब कुछ देखकर वापस आया है। तो इनो अलारिक ने इस वर्ष के अंत में दुनिया को झकझोर देने वाली पांच आपदाजनक घटनाओं की भविष्यवाणी की है। इनो का दावा है कि ये घटनाएं वर्ष 2024 के अंत या फिर 2025 के आरंभ के पहले माह तक घट सकती हैं। इनो के सोशल मीडिया अकाउंट पर 9 लाख से अधिक फॉलोवर हैं और उसने पहले भी धरती पर एलियन के आने, पृथ्वी से जुड़वा ग्रहों के टकराने और विश्व युद्ध तीन की शुरुआत की चेतावनी दी थी। उसने अपने लेटेस्ट पोस्ट में पांच आपदाजनक घटनाओं की भविष्यवाणी की है जो 2024 के अंत से पहले घटित होंगी। तो इनो की पहली भविष्यवाणी में उसने ऑस्ट्रेलिया में गगनचुंबी जिराफ और अन्य विशालकाय जानवरों की खोज की बात कही है। इनो का दावा है कि ऑस्ट्रेलिया के एक छिपे हुए हिस्से में 70 किस्म के जानवरों के बड़े वेरिएंट सामने आने वाले हैं, जिसमें तीन फीट की मकड़ी, 60 फीट की तितलियां और स्काई स्क्रेपर के आकार के जिराफ शामिल हैं। इन्होंने दूसरी भविष्यवाणी करते हुए कहा है कि 23 अक्टूबर को सूरज एक विचित्र प्रकार की ऊर्जा छोड़ेगा जो मनुष्यों को उनकी मृत्यु के बारे में सटीक जानकारी देने में सहायता करेगा। इनो के अनुसार सूरज एक ऐसी अनोखी एनर्जी रिलीज करने वाला है जो लोगों को ये देखने में मदद करेगी कि वे कैसे मरेंगे। ये लाखों लोगों के लिए रोज होता है और कुछ लोग अमर रहना भी सीखते हैं। बतौर इनो, अगर सूर्य की ये विचित्र ऊर्जा मनुष्यों पर पड़ती है तो उन्हें कम से कम ये तो पता चल ही जाएगा कि भविष्य में उनकी मृत्यु कैसे होने वाली है।
वैसे मनुष्य मृत्यु पर विजय तो पाना चाहता है, लेकिन अगली भविष्यवाणी में इनो क्या कहते हैं ये आपको बताते हैं। तो अगली भविष्यवाणी में इनो अलारिक ने कहा है कि अक्टूबर में एक प्रसिद्ध संगीतकार अचानक से वापस आ जाएगा जिसे मरा हुआ माना जा चुका है। वह अपने संगीत करियर का फिर से शुभारंभ करेगा। वह लौटने के बाद सबसे प्रसिद्ध इंसान बन जाएगा। इन्होंने अपनी तीसरी भविष्यवाणी में कहा है कि नवंबर के माह में सूरज एक सप्ताह के लिए विलुप्त हो जाएगा। इसके परिणाम स्वरूप दुनिया में पहली बार पर्ज जैसी स्थिति पैदा होगी, जिसमें सामाजिक अराजकता बढ़ सकती है। इसके बाद इन्होंने अपनी अगली और अंतिम भविष्यवाणी में कहा है कि वर्ष 2024 के अंत में अंटार्कटिका के बर्फ के नीचे एक एलियन जैसी चीज मिलेगी, जो रहस्यमयी बीमारी का कारण बनेगी और यह बीमारी तेजी से पूरी दुनिया में फैलेगी। इस बीमारी का कोई भी इलाज नहीं होगा। अब इनों की ये पांच भविष्यवाणियां कैसे सत्य होंगी, इस पर भी लोग प्रश्न उठा रहे हैं, क्योंकि अभी तो कोई ऐसी आशंका दिख नहीं रही है जैसी बातें इन पांचों भविष्यवाणियों में की गई है। लेकिन अंतिम भविष्यवाणी में कुछ तर्क इसलिए है क्योंकि वैज्ञानिकों ने भी ये माना है कि अगर उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव की बर्फ पिघली तो वहां हजारों वर्षों से दबे प्राणघातक वायरस जल में घुलकर सारे संसार में महामारियों का तूफान उठा सकते हैं, जिसे रोक पाना संभव नहीं होगा। कोरोना के समय में तो ये कहा जा रहा था कि हाथ को बार-बार धोएं, लेकिन जब जल में ही प्राणघातक वायरस छिपा होगा तो फिर उससे दूर रहने का कोई कारण नहीं मिलेगा। वैसे मनुष्य के जीवन के लिए जल सबसे अधिक आवश्यक है और यदि जल में ही वायरस मिल जाए तो जीवन को बचाने में बहुत ही कठिनाई आएगी। वैसे कुछ माह पूर्व रूस के साइबेरिया के क्षेत्र में तेरह अलग-अलग प्रकार के वायरस पाए जाने के समाचार मिल चुके हैं। इनमें से एक वायरस 48,500 वर्ष पुराना है। वैज्ञानिकों ने इन सभी को ज़ॉम्बी वायरस नाम दिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह इतनी सदियों से बर्फ के नीचे दबे रहने के बाद भी जीवित मिला। एक्सपर्ट्स की माने तो कोरोना की तरह नए वायरस भी हमारे लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं। बायोरिक्स डिजिटल लाइब्रेरी में छपे एक शोध के अनुसार ये ज़ॉम्बी वायरस मनुष्यों तक फैल सकते हैं और ये जो प्रसार होगा वो जानवरों से मनुष्यों तक में होगा। ये शोध रूस, फ्रांस और जर्मनी के वैज्ञानिकों ने किया है। उनका कहना है कि झील में दबे ये वायरस अमीबा माइक्रोब को इन्फेक्ट करने में सक्षम है। ये खतरनाक नहीं है ऐसा नहीं कहा जा सकता। बर्फ में दबे ये ज़ॉम्बी वायरस बाहर निकलकर वातावरण में फैल सकते हैं और फिर इंसानों और जानवरों को बीमार कर सकते हैं।
सबसे पुराने वायरस का नाम पेंडोरा वायरस येडोमा है। वैज्ञानिकों के अनुसार 48,500 वर्ष पुराने वायरस का नाम पेंडोरा वायरस युडोमा होगा। ये जमे हुए वायरस के उम्र के लिए एक नया रिकॉर्ड है। इससे पूर्व साइबेरिया में ही पाए गए एक वायरस की आयु 30,000 वर्ष रिकॉर्ड की गई थी। यह भी पेंडोरा वायरस के जैसे ही जीवित था और दूसरे जीवों को संक्रमित करने में सक्षम था। वैज्ञानिकों का कहना है कि जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग के कारण धरती का तापमान बढ़ेगा, वैसे वैसे ग्लेशियर और बर्फ पिघलनी आरंभ होगी। इसके चलते इनके अंदर दबी ग्रीन हाउस गैसें जैसे मीथेन बाहर आ रही है। इससे क्लाइमेट में और भी तेजी से परिवर्तन होने लगेगा। ये एक दुष्चक्र है। धीरे धीरे इससे बर्फ की परत के नीचे मिलने वाले वायरस भी सामने आने लगेंगे। इनमें से कई वायरस सदियों से दफन होकर भी जीवित और खतरनाक हैं। वातावरण में एक्सपोज होकर ये हमारा कितना नुकसान कर सकते हैं, इस पर शोध किया जा रहा है। जहां तक सात दिन के सूरज के गायब होने की भविष्यवाणी की बात है, तो ये भी कुछ सीमा तक सच हो सकता है, क्योंकि जिस भी स्थान पर परमाणु बम का ब्लास्ट होगा वहां पर धुएं के ऐसे बादल छाएंगे कि सूर्य के दर्शन होने असंभव होने लगेंगे और ये धुएं के बादल छंटने में सात से तीस दिन का समय भी लग सकता है। तो दर्शकों, इनो अलारिक द्वारा की गई ये भविष्यवाणी का आज का जो एपिसोड है ये हमने आपको इसलिए दिखाया है क्योंकि युग परिवर्तन की प्रक्रिया आरंभ हो चुकी है 2020 से ही, और इन चार वर्षों में आपने देखा होगा कि किस प्रकार से पूरे संसार के राजनैतिक, सामाजिक और आर्थिक जगत में कितना बड़ा परिवर्तन होता हुआ आपको दिख रहा है। तो जैसा आपका वर्तमान होगा वैसा ही भविष्य होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपका वर्तमान जो है कष्टप्रद है तो भविष्य बहुत सुनहरा हो जाए। अगर आज पीड़ा है तो कल उसके निशान आपको देखने को मिलेंगे ही। तो इसीलिए आपको वर्तमान समय की घटनाओं से भी हम अवगत कराते जा रहे हैं ताकि आपको इससे भविष्य के समय की जानकारी मिल सके। आज के एपिसोड में बस इतना ही। यदि आपको हमारा चैनल और कार्यक्रम अच्छा लगता है तो इसे आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए कोई बाध्यता नहीं है, ये भी ईश्वरीय इच्छा से ही होगा। लेकिन फिर भी यदि आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो हमारे उत्साहवर्धन के लिए आप हमसे सदैव के लिए एक लंबा जुड़ाव बना सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।